हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे आज की तीन बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट की। सबसे पहले शुरुआत करेंगे चयन बोर्ड से। TGT PGT भर्ती को लेकर इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है। देख सकते हैं, भर्तियों पर जोर, हाथ पर हाथ धरे बैठा चयन बोर्ड। एक और सरकार की ओर से तेजी से भर्तियां पूरी करने पर जोर है, वहीं उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड हाथ पर हाथ धरे बैठा है। सदस्यों के सभी दस पद रिक्त होने के वजह से पैंतालीस सौ से अधिक सहायता प्राप्त स्कूलों में शिक्षकों और प्रधानाचार्यों की भर्ती नहीं हो पा रही है। यहां तक कि प्रधानाचार्य भर्ती 2013 की सारी विधिक अड़चन दूर होने के बावजूद सदस्यों की कमी के कारण परिणाम घोषित नहीं हो पा रहा है। प्रधानाचार्य भर्ती 2013 का परिणाम घोषित करना है और लगभग 2000 पदों पर एक नई प्रधानाचार्य की भर्ती होनी है। TGT PGT 2022 के लिए आवेदन लिए जा चुके हैं, लेकिन उसकी परीक्षा तारीखों का ऐलान नहीं हो पा रहा है और ये सारी समस्याएं आ रही हैं क्योंकि चयन बोर्ड में इस समय सदस्य नहीं हैं। चयन बोर्ड में सदस्यों के 10 पदों के लिए 15 मई तक आवेदन मांगे गए थे। इनमें से दो पद शिक्षा विभाग में अपर शिक्षा निदेशक स्तर के अधिकारी के हैं, जिनके लिए आधा दर्जन अफसरों ने ही फॉर्म भरा है। शेष जो आठ पद हैं इसके लिए ही मारामारी है और 850 से अधिक आवेदन इसके लिए प्राप्त हुए हैं। सूत्रों के अनुसार इतनी बड़ी संख्या में आवेदन मिलने के कारण ही सदस्यों के चयन की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पा रही है। छंटनी के कार्य में काफ़ी समय लग रहा है। कल मैंने आपको अपडेट दिया था कि 15 सितंबर तक चयन बोर्ड में सदस्य आ सकते हैं। फाइल शासन स्तर पर पहुंच चुकी है। यदि इसमें तेज़ी बरती गई और सब कुछ सही समय पर हुआ तो ही जाकर चयन बोर्ड में सदस्य आ पाएंगे, और यदि अभी भी इसमें ढीला हवाली हुआ तो सदस्यों की नियुक्ति में डिले होगा और इसकी वजह से बहुत सारी समस्याएं देखने को मिलेंगी। 2013 प्रधानाचार्य भर्ती का रिजल्ट अटका हुआ है। TGT PGT की परीक्षा तिथि का ऐलान करना है, exam कराना है और प्रधानाचार्य की नई भर्ती भी होनी है। बिल्कुल अधियाचन तैयार है, लेकिन चयन बोर्ड का गठन नहीं हुआ है, जिसकी वजह से इसके विज्ञापन में डिले हो रहा है। देखते हैं कब तक चयन बोर्ड में सदस्य मिलते हैं। चांसेस तो हैं कि 10 से 15 सितंबर तक चयन बोर्ड को सदस्य मिल जाएंगे और यदि ऐसा होता है तो TGT PGT की परीक्षा नवंबर लास्ट या फिर दिसंबर में ही हो पाएगा। अगली अपडेट है Assistant Professor भर्ती से। देख सकते हैं नब्बे हज़ार आवेदन विज्ञापन संख्या इक्यावन के तहत आए हैं Assistant Professor के। नौ सौ इक्यासी पदों पर यह भर्ती हो रही है, जिसके लिए नब्बे हज़ार एक सौ उनसठ आवेदन छात्रों ने किए हैं। इसकी लास्ट Date थी 31 अगस्त। कुल रजिस्ट्रेशन हुए थे एक लाख चौदह हज़ार पाँच सौ चौदह, लेकिन फाइनली जो फॉर्म सबमिट हुए हैं फीस सबमिट करने के बाद वो नब्बे हज़ार एक सौ उनसठ है। पहले 917 पदों पर विज्ञापन आया था, बाद में चौंसठ पद इसमें बढ़ गए, जिसकी वजह से कुल पदों की संख्या नौ सौ इक्यासी हो गई है। तो एक पद के सापेक्ष बानवे दावेदार हैं Assistant Professor में।
वैसे तो यहाँ पर दावेदारों की संख्या ज़्यादा है, लेकिन और दूसरी भर्तियों से तुलना किया जाए तो ठीक ही यहाँ पर हैं कंपटीशन। क्योंकि Assistant Professor के लिए हायर क्वालिफिकेशन मांगा जाता है। यदि यहाँ पर बीएड या बीटीसी वाली कोई भर्ती होती तो ये जो नब्बे हज़ार आवेदन आए हैं, एक लाख से भी कम, ये डायरेक्ट पहुँच जाता पंद्रह बीस लाख। बात करते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड से इम्पॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है कि उत्तर प्रदेश में सिपाहियों की भर्ती बहुत ही जल्द शुरू होगी। कांस्टेबल की भर्ती दोस्तों होनी है छब्बीस हज़ार दो सौ दस पदों पर। देख सकते हैं न्यूज़ निकल कर आ गई है कि बारहवीं पास छात्रों के लिए बम्पर भर्ती बहुत ही जल्द शुरू होगी। छब्बीस हज़ार दो सौ दस पदों पर कांस्टेबल की प्रक्रिया। काफ़ी समय से इस भर्ती का इंतज़ार छात्र कर रहे हैं और एक बड़ी भर्ती होनी है कांस्टेबल की। पूरे पूरे चांसेस हैं इसी महीने इसका विज्ञापन निकाल कर आवेदन लिया जाएगा, तो आप लोग इसकी तैयारी शुरू कर दीजिए यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो। तो ये रहा दोस्तों आज के वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.